Bhojpuri industry में इस वक्त चुनावी मुद्दा सबसे ऊपर है और आपको ये बता दें कि ये चुनावी मुद्दा सबसे ज़्यादा गरमाया हुआ भी है। आपको यहाँ तक ये भी बता दें कि इसी चुनावी मुद्दे के कारण किसी भी स्टार सुपरस्टार की फिल्मों पर लोगों का ध्यान ही नहीं जा रहा है। कोई भी बड़ी सी बड़ी खबर को कोई तवज्जो ही नहीं मिल रही है। और इसी गरमाए हुए मुद्दे में एक मुद्दा ऐसा है जो कि है सबसे हॉट, लेकिन इस पर किसी की नज़र नहीं जा रही है। सोर्सेस की माने, यानी कि हमारे सूत्रों की माने तो PAWAN SINGH और उनकी पत्नी JYOTI SINGH में शादी के एक साल बीतते बीतते ही दरार आ गई है। जी हाँ, इनके रिश्तों में दरार साफ देखी जा सकती है और आजकल इन दोनों में दूरियां इतनी बढ़ गई हैं कि PAWAN SINGH और JYOTI SINGH एक दूसरे से काफ़ी जुदा जुदा रहने लगे हैं। अब हाल ही में PAWAN SINGH के चचेरी बहन की शादी बिहार में थी, लेकिन आपको पता होगा कि वहां PAWAN SINGH की पत्नी JYOTI SINGH नहीं गई, जबकि JYOTI SINGH मुंबई में नहीं बलिया में थी। आपको तो पता ही है कि बलिया में होने के बावजूद भी JYOTI SINGH वहां नहीं पहुंची। वहां PAWAN SINGH की मां और PAWAN SINGH पहुंचे और सारे रीति रिवाज उन्होंने कंप्लीट किए, लेकिन JYOTI SINGH का दूर दूर तक कोई अता पता नहीं था, कोई अता पता नहीं था। अब इसके पीछे रीज़न क्या बताया जा रहा है? इसके पीछे रीज़न यही बताया जा रहा है कि PAWAN SINGH के काम को लेकर व्यस्तता, काम की व्यस्तता के कारण वो पत्नी JYOTI SINGH को समय ही नहीं दे पा रहे हैं। और वैसे भी PAWAN SINGH के बाकी रिलेशन को भी ध्यान दिया जाए, यानी कि उनकी पहली पत्नी, दूसरी पत्नी अक्षरा सिंह के साथ उनका रवैया, अगर इन सारे रिलेशनशिप को ध्यान दिया जाए तो इसमें भी एक ही रीज़न सामने आता था कि PAWAN SINGH की व्यस्तता के कारण उनसे ये सारे रिश्ते दूर हो गए। वैसे अक्षरा सिंह ऑप्शनल है, क्योंकि अक्षरा सिंह और उनका रिश्ता JYOTI SINGH की वजह से खराब हुआ। भाई अगर शादीशुदा औरत है तो वो बिल्कुल नहीं चाहेगी कि उसके पति का अफेयर बाहर चले, तो अक्षरा और पवन का रिश्ता तो इस कारण बलि चढ़ गया। लेकिन अब यहाँ PAWAN SINGH की व्यस्तता के कारण ही JYOTI SINGH अब उनसे दूर दूर रहने लगी हैं। कहाँ तो वो वक्त था कि PAWAN SINGH के साथ साये की तरह JYOTI SINGH रहा करती थी, लेकिन अब वो वक्त आ गया है कि PAWAN SINGH के साथ बिल्कुल भी JYOTI SINGH नजर नहीं आ रही हैं।